नमस्कार आदाब दोस्तों, Technical Gram में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं किसी भी pdf file पे password कैसे सेट करते हैं, यानी कि उसको password प्रोटेक्टेड कैसे बनाते हैं। अब दो तरीके का pdf file होता है और दोनों पे password सेट करने का तरीका अलग अलग होता है। पहला pdf file वो होता है जिसे आप खुद बनाते हैं, अपने Word document को एक्सपोर्ट करके as a pdf file save करते हैं। अगर आप सेव करने के टाइम ही अपने pdf file पे password सेट करना चाहते हैं तो उसका तरीका अलग होता है। एक दूसरा pdf file वो होता है जो पहले से बना बनाया आपके पास pdf file है, अगर आप उस पे password सेट करना चाहते हैं तो उसका तरीका अलग होता है। और इस वीडियो में मैं आपको वो दोनों तरीके बताऊंगा, इसीलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए आप इसको लाइक करना, इसको शेयर करना, और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं हमेशा आपके लिए ऐसे ही नए नए टॉपिक्स पे नए नए वीडियोज लेकर आता रहता हूं। तो आइए दोस्तों आज कुछ नया सीखते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि किसी भी Word डॉक्यूमेंट को कैसे एक्सपोर्ट करते हैं, यानी कि उसको एज ए pdf कैसे सेव करते हैं और सेव करने के टाइम ही उस pdf file पे password कैसे सेट करते हैं। तो उसके लिए आपको अपना Word डॉक्यूमेंट ओपन करना है। लेफ्ट टॉप में आपको यहाँ file का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ file पे क्लिक करना है। शेयर के नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सपोर्ट का, आपको यहाँ एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिखेगा क्रिएट PDF/XPS, आपको इस पे क्लिक करना है और यहां से आपको लोकेशन सेलेक्ट करना होता है कि आप अपने file को किस लोकेशन पे सेव करना चाहते हैं। लेकिन सेव करने से पहले आपको यहां नीचे देखिए ऑप्शन का एक बटन दिखेगा, आपको यहां ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसका प्रॉपर्टीज का पेज ओपन होगा। इस प्रॉपर्टीज के पेज पे सबसे नीचे देखिए एक ऑप्शन मिलेगा encrypt the document with a password, आपको इसको चेक मार्क करना है, ओके पे क्लिक करना है। और यहां पे देखिए इस पेज पे दो बॉक्स मिलेगा, दोनों बॉक्स में आपको उस password को डालना है जो आप अपने pdf file पे सेट करना चाहते हैं। पहली बार डालने के बाद सेम password आपको नीचे वाले बॉक्स में भी डालना है, ओके पे क्लिक करना है, अपने लोकेशन को सिलेक्ट करना है और यहाँ पब्लिश का बटन दिया है, आपको सिंपल यहाँ पब्लिश पे क्लिक कर देना है। आपका Word document as a PDF save हो जाएगा और वो password सेट हो जाएगा। जब भी आप उस Word डॉक्यूमेंट को ओपन करेंगे वहां पे आपसे password मांगेगा। यहाँ पे देखिए मैंने अपने Word डॉक्यूमेंट को एक्सपोर्ट किया और उस पे password सेट किया। password सेट करते ही ऑटोमेटिक ओपन हुआ और यहाँ पे मुझसे password मांग रहा है। मैं जब इस पे password डालूंगा ये pdf file यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो जिसके पास password होगा वही उस pdf file को ओपन करेगा, जिसके पास नहीं होगा वो उसको ओपन नहीं कर पाएगा।
दोस्तों अब बात करते हैं दूसरे तरीके का। अगर आपके पास पहले से कोई बना बनाया pdf file है, जैसे कि यहाँ पे देखिए मेरे पास एक pdf file है जिसपे पहले से कोई भी password नहीं है, तो ऐसा अगर आपके पास कोई pdf file है उस पे भी आप password लगाना चाहते हैं तो उसका तरीका यह है कि अपने pdf को ओपन करिए। ऊपर यहाँ देखिए टूल्स के बगल में एडवांस का ऑप्शन दिया है, आपको यहाँ एडवांस पे क्लिक करना है। तीसरा नंबर आपको ऑप्शन मिलेगा सिक्योरिटी का, आपको इस पे जाना है। इसके अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, उसमें से दूसरा ऑप्शन है एनक्रिप्ट विथ password. आपको यहाँ एनक्रिप्ट विथ password पे क्लिक करना है। ये password सिक्योरिटी का पेज ओपन होगा। इस पेज पे यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिया है require a password to open the document, इसको आपको चेक मार्क करना है और यहाँ पे आपको उस password को डालना है जो आप अपने इस pdf file पे सेट करना चाहते हैं। यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है restrict editing and printing of the document. अगर इसको चेक मार्क करके यहाँ पे यही password डाल देते हैं और किसी को भेजते हैं तो उसमें अगर कोई एडिटिंग करता है या फिर उसको प्रिंट लेना चाहता है तो उसको यहाँ पे password डालना पड़ेगा। तो इसको अभी हम छोड़ देते हैं। यहाँ पे आपको password डालने के बाद ओके पे क्लिक करना है। फिर से आपको यहाँ पे password डालना है। password डालने के बाद आपको फिर से ओके पे क्लिक करना है और इसको आपको सेव करना है। अगर आप यहाँ पे सेव नहीं करेंगे तो वो सेटिंग अप्लाई नहीं होगा। देखिए password डाल के मैंने सेव कर दिया। अब दोबारा से इस pdf file को मैं ओपन करता हूं। यहाँ पे सबसे पहले password मांगेगा, password मैं डालूंगा तभी ये pdf file open होगा। password नहीं डलेगा या फिर गलत password डलेगा तो यहाँ पे ये pdf file open नहीं होगा। तो I hope दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा और आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है आप इसको लाइक करिए, इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। अगर ये वीडियो आप फेसबुक पे देख रहे हैं आप मेरे फेसबुक पेज को लाइक और शेयर करिए। अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसको सब्सक्राइब करिए और साथ में बेल आइकन को भी दबाइए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो आपके लिए अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए।